रेन एंड मार्टिन की हमारी इस सीरीज़ के इस वीडियो में हम चैप्टर टेन के बारे में पढ़ेंगे। रेन एंड मार्टिन का चैप्टर टेन है कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव्स या फिर degrees of comparisons. Degrees of comparisons जो है वो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है हमारे स्कूल टाइम से ही, और आगे भी कई तरह के कम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये इस टॉपिक से बहुत क्वेश्चंस आते हैं। <clears throat> सो, इसको हम सबसे पहले बेसिक सेंटेंसेस के थ्रू समझेंगे। लेट्स बिगिन। पहला जो हमारा सेंटेंस है वो कहता है Gujarat mango are sweet. Gujarat के जो आम हैं वो मीठे हैं, मीठे होते हैं, राइट। सेकंड जो सेंटेंस है वो ये कहता है Rajasthan mango are sweeter than Gujarat. Rajasthan के जो आम हैं वो गुजरात के आम से ज़्यादा मीठे हैं। यहाँ पे ई एस लगा लीजिएगा, मैंगोज कर लीजिएगा इसको। बेसिकली मैंने Examples पहले बुक से ही लिए थे, फिर मैंने इनको चेंज किया क्योंकि यहाँ पे पर्सन के नाम दे रखे थे और पर्सन के mango you know doesn't make sense. तो राजस्थान के जो आम हैं वो गुजरात के आम से ज़्यादा मीठे हैं। और थर्ड जो हमारा एग्जाम्पल है वो ये कहता है कि रत्नागिरी के जो आम होते हैं वो सबसे मीठे होते हैं, और ये तो एक फैक्ट है, रत्नागिरी के आम बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। अब यहाँ पे हम स्वीट जो हमारा एडजेक्टिव है ना उसके थ्रू ये समझेंगे कि कंपैरिजन ऑफ एडजेक्टिव या डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन जो होते हैं वो कैसे होते हैं, इनके बीच में क्या डिफरेंस है, राइट। तो हमारा जो स्वीट है वो यह कहता है कि मीठा, मीठा सिर्फ एक ही नाउन के बारे में हम बात कर रहे हैं जो कि मीठा है। तो ये क्या हुआ हमारा पॉजिटिव डिग्री में, जहाँ पे हम कुछ भी कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं, हम बस ये कह रहे हैं कि कोई क्वालिटी एग्जिस्ट करती है। कोई भी क्वालिटी के बारे में अगर हम बात करें कि इस वस्तु में ये क्वालिटी है किसी भी वस्तु में, तब हमारी वो वस्तु पॉजिटिव डिग्री में होती है हमेशा। किस डिग्री में? पॉजिटिव डिग्री में, राइट। तो उसी तरीके से जो एडजेक्टिव स्वीटर है वहां पे हमने क्या करा, स्वीटर एडजेक्टिव जब हमने यूज करा तो हमने राजस्थान के मैंगोज को गुजरात के मैंगोज से कंपेयर करा। जब हमने कंपेयर करा तो ये हमारा हो गया Comparative Degree, और कंपेयर करने की वजह से हमने स्वीट जो हमारा एडजेक्टिव था उसके पीछे ई आर लगा करके उसको स्वीटर बना दिया कि गुजरात के, राजस्थान के जो आम हैं गुजरात के आमों से ज़्यादा मीठे हैं, राइट। थर्ड जो हमारा एग्जाम्पल है वो ये कहता है कि रत्नागिरी के जो आम हैं वो सबसे ज़्यादा मीठे होते हैं। You know, तो फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कन्वर्सेशन हो रही हो कुछ आम के दीवानों के बीच, तो अगर वो बात करेंगे आपस में तो पहले तो ये कहेंगे कि गुजरात के आम मीठे हैं, फिर कहेंगे कि नहीं नहीं, एक उनमें से राजस्थानी होगा, वो कहेगा कि नहीं नहीं राजस्थान के जो आम हैं वो गुजरात के आम से ज़्यादा मीठे हैं। लेकिन फिर उनमें से कोई कहेगा उठ के कि ये सब छोड़ो, रत्नागिरी के जो आम हैं वो सबसे ज़्यादा मीठे हैं, और तब वहाँ पे जो है बात ख़त्म हो जाएगी, कंक्लूजन निकल जाएगा। तो हमारा जो डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन है वो कई बार इस तरह के कंक्लूजन निकालने के लिए यूज़ होता है।
फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई लेडी है, मान लो वो मार्केट गई, उसने बहुत सारी साड़ी देखी अपने लिए, अब उसको उनमें से बहुत सारी साड़ियाँ पसंद आई, मान लो पाँच साड़ियाँ पसंद आई, दस साड़ियाँ पसंद आई, ठीक है। अब वो उनमें से चूज़ कैसे करेगी? उसको ये चूज़ करना पड़ेगा ना कि उनमें से सबसे बेस्ट साड़ी कौन सी है। फिर मान लो वो पाँच साड़ियों में से कोई दो साड़ी उसकी सहेली उसको हेल्प करती है, उनमें से दो साड़ियाँ वो सिलेक्ट करती है, राइट। लेकिन अब उसके पास तो एक ही साड़ी का पैसा है, उसके हस्बैंड ने उसको एक ही साड़ी खरीदने के लिए पैसे दिए हैं, तो अब वो क्या करेगी? अब उसको ये देखना पड़ेगा दोनों में से मोर ब्यूटीफुल कौन सी है। मोर ब्यूटीफुल हमारा क्या होगा? Comparative adjective. हम दो वस्तुओं को कंपेयर करने की बात कर रहे हैं ना, तो Comparative एडजेक्टिव। जब तक Comparative Degree वो औरत नहीं करेगी तब तक उसका काम ही नहीं होगा ना। अगर वो ये कहे ये साड़ी भी सुंदर है, ये भी सुंदर है, ये भी सुंदर है, ये भी सुंदर है, बिना वो जब तक Comparative Degree को यूज़ करेगी, जब तक नहीं करेगी तब तक उसका काम ही नहीं होगा। ऐसे कहने से काम थोड़ी चलेगा कि सब अच्छी सब अच्छी सब तो नहीं ले सकते, राइट। तो इसी तरीके से रियल लाइफ में बहुत सारे Examples होते हैं जहाँ पे हमारा Comparative और Superlative Degree का यूज़ होता है, राइट। और जहाँ पर भी दो वस्तुओं को कंपेयर करना हो, दोनों में से एक सिलेक्ट करना हो, तब यूज़ करते हैं Comparative Degree. और जब भी बहुत सारी वस्तुएं हों उनमें से एक वस्तु को चूज़ करना हो, रेट करना हो किसी वस्तु को, किसी वस्तु को रेट करना हो कि ये सबसे बेस्ट है, या फिर किसी वस्तु को चूज़ करना हो, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, तब क्या होता है, डिग्री का यूज़ होता है। दो वस्तुओं के केस में होगा Comparative Degree और दो से ज़्यादा वस्तुओं के केस में होगा Superlative Degree. So moving on, हमारा जो Positive Degree होता है उसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। Positive Degree का मतलब क्या होता है? Adjective in its simplest form. जैसा कि हमने पढ़ा, एडजेक्टिव जो है उसकी सबसे सिंपल फॉर्म में, जैसे कि एडजेक्टिव है हमारा गुड, नाइस, स्वीट, कोई भी एडजेक्टिव हो वो अपनी स्ट्रॉन्ग, ये एडजेक्टिव ले लो, कोई भी एडजेक्टिव ले लो, वो उसकी एकदम सिंपल फॉर्म में जब हो तब हमारा Positive Degree होता है। या फिर दूसरे शब्दों में mere existence of some quality, कोई क्वालिटी का अस्तित्व है कि कोई क्वालिटी उसमें वस्तु में एग्जिस्ट करती है, तब क्या होता है हमारा Positive Degree. Examples देखते हैं। The boy, this boy is strong, these two pens are good, apples and oranges are dear to me, right. तो ये सारी जो नाउन्स हैं, जो भी एप्पल्स, ऑरेंजेस, जितने भी नाउन्स हैं, उनको ये कहा जा रहा है कि वो डियर हैं, यानी मुझे प्रिय हैं, गुड है, अच्छे हैं, स्ट्रांग है, ये सब कहा जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे हमारी Positive Degree है। अब बात आएगी Comparative Degree. Comparative Degree कब होता है? जब किसी क्वालिटी का ज़्यादा हायर डिग्री में, ज़्यादा मात्रा में पाया जाए, पाया जाए किसी क्वालिटी को किसी दूसरी वस्तु की क्वालिटी से। जैसे कि दो चीज़ें जब कंपेयर की जाए तभी इसको यूज़ किया जाएगा, अदरवाइज जब कंपैरिजन नहीं होगा तब होगा पॉजिटिव। अब Examples इसके देख लेते हैं।
This boy is stronger than that right मैंने जानबूझ के सेम ही सेंटेंसेस को लिया है समझने के लिए। वहाँ पे हमने किसी बॉय के बारे में कहा ये बॉय स्ट्रांग है, लेकिन मान लो कुश्ती का मैच हो या कुछ हो, उसके लिए टीम सिलेक्ट की जा रही हो क्लासरूम में राइट तो वहाँ पे पहले स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग बच्चों को आगे लाया जाएगा, फिर उनमें से जो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होगा उसको बुलाया जाएगा, उसको सिलेक्ट किया जाएगा। तो अगर टीचर कहता है this boy is stronger than that तो ये बॉय को जो है उस उससे पहले टीम में लेना चाहिए right which of these two pens are pens is the better दोनों पेन में से कौन सा पेन बेटर है? तो मैं किससे अपना एग्ज़ाम लिखूँ तो ज़्यादा फ्लो से लिख लिख पाऊँगा right apples are dearer than oranges apple जो है वो ऑरेंज से ज़्यादा प्रिय है मुझे तो मार्केट से लाओ तो सबसे पहले एप्पल लाना राइट तो अगर रिकैप करें Comparative Degree जो है वो जब दो वस्तुओं को कंपेयर किया जाए तो उनमें से जो ज़्यादा बेटर वस्तु होती है उसके लिए Comparative Degree यूज़ किया जाता है राइट और अब हमारा आ जाता है Superlative Degree Superlative Degree कैसे बनता है? Superlative Degree होती है highest degree of quality quality की जो सबसे उत्तम सबसे उत्तम जो क्वालिटी होती है उसको हम Superlative Degree के थ्रू देखते हैं राइट और ये तभी यूज़ की जाती है जब more than two things are compared जब दो से ज़्यादा वस्तुओं को कंपेयर किया जाए तभी जो है हम Superlative Degree का यूज़ करते हैं। Examples देखते हैं। This boy is strongest in the class ये जो लड़का है वो क्लास में सबसे स्ट्रांग है, यानी इसको जो है हमारी कुश्ती की टीम का लीडर बना देना चाहिए राइट बाकी की बच्चों को भी अच्छे से ट्रेन करेगा। This pen is the best among all ये वाली जो पेन है वो सबसे बेस्ट है तो आपको एग्जाम में इसी से लिखना चाहिए राइट तो कोई भी उसमें कंफ्यूजन का भाव बिल्कुल नहीं रह जाता। Apples are the dearest to me apples जो हैं वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है तो मेरे लिए कभी भी कोई फ्रूट लेकर के आओ तो एप्पल्स ही लेकर के आना राइट तो इस तरीके से जो डिग्रीज हैं वो रियल लाइफ में हमारी हेल्प करते हैं चीज़ों में से कंपैरिजन करके बेस्ट सिलेक्ट करने के लिए बेटर या best right so that was the video अगर आपको अपनी englishgrammar पे काम करना है अच्छे से तो आपको ग्रामर प्लेलिस्ट राइट कॉर्नर में मिल जाएगी टॉप राइट कॉर्नर में। तो आप उसमें से आपके मनपसंद टॉपिक को आराम से देख सकते हैं। मैंने इनको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, बहुत ही बेस्ट वे में मैंने इनको कवर किया है। So that's all for this video and we will meet in our next video. Till then signing off.